हेलो व्यूअर्स, आज के एपिसोड में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न से। सवाल था, कभी कभी समाचारों में देखे जाने वाले Javan Rhino की I U C N स्थिति क्या है? ऑप्शंस थे least concern, vulnerable, near threatened और क्रिटिकली एंडेंजर्ड। तो इसका सही जवाब था ऑप्शन डी, क्रिटिकली एंडेंजर्ड। चलिए अब इसका विश्लेषण देखते हैं। हाल ही में इंडोनेशिया के उजंग कुलोन नेशनल पार्क में एक नए Javan Rhino के बच्चे को देखा गया है। आपको बता दें कि Javan Rhino या गैंडा दुनिया के सबसे दुर्लभ गैंडों में से एक है। इसे छोटे एक सींग वाले गैंडे के रूप में भी जाना जाता है। ये जंगलों, दलदली क्षेत्रों और घनी झाड़ियों और बांस के क्षेत्रों में निवास करता है। Javan Rhino भारतीय एक सींग वाले गैंडे से छोटा और हल्का होता है, जबकि ये वजन और आकार में अफ्रीकी काले गैंडे के बराबर होता है। ये केवल इंडोनेशिया के पश्चिम जावा में स्थित उजुंग कुलोन नेशनल पार्क में पाया जाता है। इसकी I U C N स्थिति क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, इसलिए विकल्प डी सही है। चलिए आज के सेशन का पहला सवाल देखते हैं। हाल ही में समाचारों में रहे Watermill शब्द के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, ये केवल शुष्क और अर्धशुष्क क्षेत्रों में पनपता है। और दूसरा कथन, ये दुनिया का सबसे छोटा फूल वाला पौधा है। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो सही आंसर है ऑप्शन बी, केवल दो। हाल ही में वैज्ञानिकों ने अंतरिक्ष यात्रियों के लिए पोषण और ऑक्सीजन के स्रोत के रूप में Watermill की क्षमता पर शोध करना शुरू किया है। दरअसल Watermill एक बहुत छोटा यानी एक मिलीमीटर से कम हल्का हरा स्वतंत्र रूप से तैरने वाला जड़ रहित पौधा है। ये एरेसी परिवार का एक जलीय पौधा है जो समशीतोष्ण, उपोष्ण कटिबंधीय और उष्ण कटिबंधीय स्थानों में पनपता है, इसलिए कथन एक सही नहीं है। ये झीलों, तालाबों और दलदलों की सतह पर उगता है। ये दुनिया का सबसे छोटा फूल वाला पौधा है जो छोटे हरे बीज के रूप में दिखाई देता है, इसलिए कथन दो सही है। इस प्रकार विकल्प बी सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न। हाल ही में समाचारों में रही आयरन डोम रक्षा प्रणाली किसके द्वारा विकसित की गई है? Lockheed Martin corporation, United Technologies corporation, सामरिक मिसाइल निगम या फिर राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम। तो सही आंसर है option D, Rafael advance defence system. हाल ही में आयरन डोम मिसाइल रक्षा प्रणाली ने गाजा पट्टी से लॉन्च किए गए पाँच सौ से ज्यादा रॉकेटों को रोक दिया। आयरन डोम इसराइल की एक उल्लेखनीय वायु रक्षा प्रणाली है जो इजरायली लक्ष्यों पर लक्षित रॉकेट और मिसाइलों को रोकती है। ये कम दूरी के रॉकेटों से बचाव करके उन्हें ऊपर हवा में रोक सकती है। ये एक समय में कई रॉकेट्स को सफलतापूर्वक संभालने में सक्षम है। इसे राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम्स और इजरायल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज द्वारा विकसित किया गया है। इसकी शुरुआत मार्च दो हज़ार ग्यारह में हुई और इसने अब तक लगभग दो हज़ार से अधिक रॉकेट्स को रोका है, इसलिए विकल्प डी सही उत्तर है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मान्यता प्राप्त सामाजिक स्वास्थ्य कार्यकर्ता आशा के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, ये योजना भारत के सभी राज्यों में लागू है। और दूसरा कथन है, राज्यों को प्रत्येक एक हजार लोगों पर कम से कम एक आशा कार्यकर्ता को नियुक्त करना अनिवार्य है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, या फिर डी ना तो एक और ना ही दो। तो सही जवाब होगा ऑप्शन बी केवल दो। भारत सरकार सिकल सेल रोग की जांच और सिकल सेल कार्ड के वितरण हेतु पात्र व्यक्तियों को जुटाने के लिए मान्यता प्राप्त सामाजिक स्वास्थ्य कार्यकर्ता आशा स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को प्रोत्साहन देने की योजना बना रही है। आपको बता दें कि आशा प्रशिक्षित महिला सामुदायिक स्वास्थ्य कार्यकर्ता है। वर्तमान में आशा योजना गोवा को छोड़कर सभी राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों में लागू है, इसलिए कथन एक सही नहीं है। आशा कार्यकर्ता भारत सरकार द्वारा शुरू किए गए राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन का एक मुख्य हिस्सा है। राज्यों को प्रत्येक एक हजार लोगों पर कम से कम एक आशा कार्यकर्ता को नियुक्त करना अनिवार्य है, इसलिए कथन दो सही है। इस प्रकार विकल्प बी सही उत्तर है। नेक्स्ट सवाल, कभी कभी समाचारों में देखी जाने वाली Mont Blanc चोटी किस देश में स्थित है? इटली, फ्रांस, स्पेन या फिर स्विट्जरलैंड? तो जवाब है ऑप्शन बी फ्रांस। एक हालिया शोध से पता चला है कि फ्रांस के सबसे ऊंचे पर्वत Mont Blanc की ऊंचाई में कमी हो रही है। इसका मुख्य कारण ये है कि बढ़ते तापमान के चलते इसके शीर्ष पर मौजूद बर्फ का आकार कम हो रहा है। आपको बता दें कि Mont Blanc यूरोप की सबसे ऊंची चोटी है, यानी चार हजार आठ सौ सात मीटर ऊंची है। ये आल्प्स में फ्रांसीसी इतालवी सीमा पर स्थित है। इसका नाम इसे ढकने वाली बारहमासी बर्फ की टोपी से आया है, जिसका शाब्दिक अर्थ है सफेद पहाड़। ये पर्वत इटली के ओस्टा घाटी और फ्रांस के सावोई और हाउते सावोई क्षेत्रों के बीच ग्रेयन आल्प्स नामक श्रृंखला में स्थित है, इसलिए विकल्प भी सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय डाक सेवा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, ये दुनिया में सबसे व्यापक रूप से वितरित डाक प्रणालियों में से एक है। दूसरा कथन, ये संचार मंत्रालय के अधीन कार्य करती है। और तीसरा कथन, भारत में डाक सेवा की शुरुआत अठारह सौ छप्पन में लॉर्ड डलहौजी ने की थी। आपको बताना है कि इनमें से कितने कथन सही हैं, केवल एक, केवल दो, सभी तीन या फिर कोई भी नहीं। तो जवाब है ऑप्शन बी केवल दो। बीते दस अक्टूबर को राष्ट्रीय डाक दिवस या नेशनल पोस्ट डे मनाया गया। ये दिवस विश्व डाक दिवस का विस्तार है जो नौ अक्टूबर को मनाया जाता है। इस दिवस का उद्देश्य भारतीय डाक विभाग की महत्वपूर्ण भूमिका और उसकी उल्लेखनीय सेवाओं को चिन्हित करना है। आपको बता दें कि भारत में डाक सेवा की शुरुआत अठारह सौ चौवन में लॉर्ड डलहौजी ने की थी, इसलिए कथन तीन सही नहीं है। भारतीय डाक सेवा केंद्रीय संचार मंत्रालय के अधीन कार्य करती है, इसलिए कथन दो सही है। ये दुनिया में सबसे व्यापक रूप से वितरित डाक प्रणालियों में से एक है, इसलिए कथन एक सही है। भारत में डाकघर छह अंकीय पिनकोड प्रणाली का पालन करते हैं, जिसे उन्नीस सौ बहत्तर में शुरू किया गया था। इस प्रकार विकल्प भी सही है।
अगला सवाल, हाल ही में समाचारों में देखे गए Card-on-File Tokenization शब्द के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, ये वास्तविक क्रेडिट और डेबिट कार्ड विवरण को टोकन नामक वैकल्पिक कोड से बदलने को संदर्भित करता है। और कथन दो, ये भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा प्रस्तावित है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो उत्तर होगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने ऑनलाइन ट्रांजैक्शन को और सुरक्षित बनाने के लिए बैंकों के समक्ष Card-on-File Tokenization का प्रस्ताव रखा है, इसलिए कथन दो सही है। आपको बता दें कि Card-on-File Tokenization वास्तविक क्रेडिट और डेबिट कार्ड विवरण को टोकन नामक एक वैकल्पिक कोड के साथ बदलने को संदर्भित करता है, जो कार्ड, टोकन अनुरोधकर्ता और डिवाइस के संयोजन के लिए अद्वितीय होता है, इसलिए कथन एक सही है। टोकन युक्त कार्ड लेन देन को अधिक सुरक्षित बनाता है क्योंकि लेन देन प्रसंस्करण के दौरान वास्तविक कार्ड विवरण व्यापारी के साथ साझा नहीं किया जाता है। कार्ड ऑन ट्रांजैक्शन एक लेन देन है जहां कार्ड धारक व्यापारियों को अपनी भुगतान जानकारी सुरक्षित रूप से संग्रहित करने और भविष्य की खरीदारी हेतु कार्ड धारकों के संग्रहित खातों का बिल देने के लिए अधिकृत करते हैं, इसलिए विकल्प सी सही है। अगला प्रश्न, हाल ही में चर्चा में रही श्रेष्ठ योजना का मुख्य उद्देश्य है ए ग्रामीण क्षेत्रों के गरीब छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना, बी अनुसूचित जाति के सबसे गरीब छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना, सी जनजाति क्षेत्रों के गरीब छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना, या फिर डी गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले शहरी छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना। तो सही जवाब है ऑप्शन बी अनुसूचित जाति के सबसे गरीब छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना। हाल ही में केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय ने श्रेष्ठ योजना की शुरुआत की है। आपको बता दें कि श्रेष्ठ एक आवासीय शिक्षा योजना है। इसका पूरा नाम scheme for residential education for students in high schools in targeted areas है। इसका उद्देश्य संविधान के मुताबिक अनुसूचित जाति के सबसे गरीब छात्रों के लिए गुणवत्तापूर्ण शिक्षा और अवसर प्रदान करना है। इस योजना की परिकल्पना समुदाय के उन मेधावी गरीब छात्रों के लिए की गई है जिनके माता पिता की वार्षिक आय ढाई लाख रुपए तक हो। इसके तहत ऐसे बच्चों को कक्षा नौ से बारहवीं तक मुफ्त आवासीय शिक्षा उपलब्ध कराई जाएगी। सरकार ने लक्ष्य रखा है कि हर साल एस सी वर्ग के करीब तीन हजार छात्रों को इस प्रणाली के तहत कक्षा नौ और कक्षा ग्यारह में प्रवेश दिया जाएगा, इसलिए विकल्प भी सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नोबेल पुरस्कार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, इनकी शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ एक में हुई थी और दूसरा कथन, अर्थशास्त्र का नोबेल उन्नीस सौ अड़सठ में शुरू हुआ था। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है। ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, या फिर डी ना तो एक और ना ही दो। तो सही जवाब है ऑप्शन सी एक और दो दोनों। हाल ही में नोबेल पुरस्कार दो हज़ार तेईस विजेताओं की सूची जारी की गई। आपको बता दें कि नोबेल पुरस्कार दुनिया में बौद्धिक उपलब्धि के लिए दिए जाने वाले सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कारों में से एक है। ये पुरस्कार वर्ष उन्नीस सौ एक से दिया जा रहा है। ये अल्फ्रेड नोबेल के दृष्टिकोण के अनुरूप है और उन लोगों को सम्मानित करता है जिन्होंने मानवता को आगे बढ़ाने के लिए अपना उल्लेखनीय योगदान दिया है।
उन्होंने अपनी अंतिम वसीयत और वसीयतनामा के माध्यम से अठारह सौ पचानवे में नोबेल पुरस्कारों की स्थापना की। ये पुरस्कार नोबेल के निधन के पांच साल बाद यानी उन्नीस सौ एक में प्रदान किए गए थे, इसलिए कथन एक सही है। शुरुआत में ये भौतिकी, रसायन, चिकित्सा, साहित्य और शांति के क्षेत्र में दिया जाता था, लेकिन उन्नीस सौ अड़सठ में छठा पुरस्कार अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में स्वीडन के केंद्रीय बैंक स्वेरिजेस रिक्सबैंक द्वारा शुरू किया गया था, इसलिए कथन दो सही है। इस प्रकार विकल्प सी सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। भारतीय संविधान की पांचवी अनुसूची के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, ये असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम में अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित प्रावधानों से संबंधित है। और कथन दो, भारत के राष्ट्रपति को किसी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का अधिकार है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। तो जवाब होगा ऑप्शन बी, केवल दो। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने इस बात पर जोर दिया है कि पांचवी अनुसूची का पैराग्राफ फाइव वन राज्यपाल को यह निर्देश देने की शक्ति देता है कि संसदीय या राज्य कानून अनुसूचित क्षेत्रों पर लागू नहीं होंगे या ये केवल कुछ अपवादों और संशोधनों के साथ लागू होंगे। आपको बता दें कि भारतीय संविधान की पांचवी अनुसूची असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के अलावा किसी भी राज्य में अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित प्रावधानों से संबंधित है, इसलिए कथन एक सही नहीं है। गौरतलब है कि संविधान की छठी अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के अनुसूचित क्षेत्रों से संबंधित विशेष प्रावधान दिए गए हैं। अनुच्छेद दो सौ चवालीस एक के अनुसार भारत के राष्ट्रपति को किसी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का अधिकार है, इसलिए कथन दो सही है। वो निर्देश दे सकता है कि अनुसूचित क्षेत्र का पूरा या कोई निर्दिष्ट भाग अनुसूचित क्षेत्र नहीं रहेगा। इस प्रकार विकल्प बी सही है। चलिए हम नोट कर लीजिए आज का अभ्यास प्रश्न। आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण किस मंत्रालय द्वारा आयोजित किया जाता है? आपके ऑप्शन है ए सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय, बी सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय, सी श्रम और रोजगार मंत्रालय या फिर डी कॉर्पोरेट कार्य मंत्रालय। तो सवाल का जवाब कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। मुलाकात होगी अगले एपिसोड में इस क्वेश्चन के आंसर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।